नमस्ते, आप सबका वेलकम है Simran Ki Rasoi में। आज इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने जा रही एक इतनी टेस्टी सी सब्ज़ी ना, जो बहुत ही सिंपल है, बहुत ही कम मसालों में बनी गई है, पर आप चाहे इसे रोटी, पराठे, राइस के साथ लीजिए, बहुत बढ़िया लगती है। यह है वो जो सफ़ेद सूखे मटर आते हैं ना, उसकी सब्ज़ी है। बहुत ही कम मसालों से बनी हुई है, पर बहुत अच्छी लगती है। उसके लिए यहाँ पर देख सकते हैं मैंने ये सफ़ेद सूखे मटर ले लिए हैं। ये मैंने दो कप जितने लिए हैं। इसे हम अच्छे से पानी से वॉश कर लेंगे और इसके अंदर फिर से पानी डालकर ढककर इसे हम रात भर भिगो के रख देंगे, यानी कि ओवरनाइट इसे रखना है। आप दिन के छः सात घंटे भी इसे रख सकते हैं। मैंने इसे ओवरनाइट रखा था और आप देख सकते हैं ये साइज़ में डबल हो जाते हैं कुछ इस तरह से। अब मैंने गैस को ऑन कर लिया, कुकर रख दिया। इसके अंदर हम ये पानी के साथ ही डाल देंगे। इसी के साथ ना मैं इसके अंदर ऐड कर रही हूँ थोड़ा सा हल्दी पाउडर और स्वाद के अनुसार नमक। अच्छे से इसे मिक्स कर लेंगे। कुकर का ढक्कन देते हुए इसे हम तीन से चार विसल यानी कि तीन से चार सीटी आने तक पका लेंगे। जैसे ही पक जाए, पूरा प्रेशर ख़त्म हो जाए, उसके बाद ही ढक्कन को खोलें। पहले ही ना खोल ले, पूरा प्रेशर ख़त्म हो जाए उसके बाद खोलें। और चलिए देख लेते, चेक कर लेते कि अच्छे से पके हैं कि नहीं। और आप देख सकते हैं एकदम परफेक्ट तरीके से ये बढ़िया तरीके से पक गए हैं। तो अब मैंने फिर से गैस को ऑन कर लिया है, कढ़ाई रख दी और इसमें डाल रही हूँ सिर्फ एक चम्मच जितना तेल। आप घी भी इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसे ही गर्म हो जाए एक चौथाई चम्मच जीरा, एक चौथाई चम्मच सौंफ, दो से तीन लहसुन की कलियों को बारीक काट कर चुटकी भर हल्दी पाउडर और आधी छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर। सभी को मिक्स करने के बाद ये जो पके हुए मटर है वो पानी के साथ ही हम डाल देंगे और इसे हम अच्छे से इस तरह से मिक्स कर लेंगे। इस तरह से मिक्स करने के बाद इसके अंदर मैं ऐड कर रही हूँ नमक। हमने पकाते वक्त भी डाला था मटर को, इसलिए अपने स्वाद के अनुसार डालिएगा। और यहाँ पर मैंने ले लिया एक उबले हुआ आलू, इसे मैंने छील कर मसल कर डाल दिया है। और ना एक गिलास पानी इसके अंदर हम और डालेंगे। अब इसे हमें खुला ही पकाना है तकरीबन पाँच से छः मिनट तक। बीच बीच में देखिए इस तरह से थोड़ा मैश भी करते जाइएगा, यानी कि मसलते जाइएगा, क्योंकि आलू भी डाला है इसलिए। तो बस अच्छे से मिक्स करते जाए और इसे पकाते जाए। जैसे ही तीन से चार मिनट हो जाए तो इसके अंदर हम डालेंगे थोड़ा सा गरम मसाला और अच्छे से मिक्स करते हुए पकाएंगे। तो लीजिए तैयार है एकदम बढ़िया से ये सफ़ेद मटर की बहुत ही सिंपल और कम तेल में बनी हुई सब्जी। रोटी, पराठे, राइस सभी के साथ ये बहुत ही बढ़िया लगती है। तो घर पर ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे कमेंट्स बताइएगा आपको कैसी लगी। अच्छी लगी इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। आज के लिए बस इतना ही। Thank you for watching.